तो रवीदास क्यों नहीं? उसमें कई सारे जो लेख, जो उसमें कविताय हैं, लेख हैं, रवीदास के दौरा जरी कि उसका संपादन करके गुरु गरंसाहिद में भी डाला गया है। पहां रुके थे, यहां पर उन्हों नहीं विशराम किया था। दिरे दिरे कई centuries लगी और फिर एक बार जो है एक मंदिर बन पाया वहाँ पर आपको पता दे ऐसा माना जाता है वहाँ जो मंदिर है वो आपको उनीश्वी स्ताब्दी मतलब जो आपको हम ले धवारे देश की अजादी उससे भी कई दश्कों पहले का आपको वहाँ पर जी बाबु जगवी जीवन राम वो उन्हों ने 1959 में जब जो मंदिर था उसका पुनर निर्मान किया गया उसको जिन्नोरधार किया गया तो उसका उद्वाटन बाबु जगवी जीवन राम ने किया काफी एतिहासिक मंदिर सिख कम्यूनिटी मानती है दलिद कम्यूनिटी मानती है लेकिन इतनी हर बड़ा हाट में डीडिये क्यों था और इतनी हर बड़ा हाट में सुप्रीम कोट सुप्रीम कोट ने पहले ही कह चुका है कि इस वाइसले को एपॉलिटिकल माने इसको कोई भी राजनीतिक रंग देने ही कोशिश ना करें लेकिन बहुत कम वक दिया मातर 24 घंटा की जैसे ही फैसल हुआ मातर 24 घंटे के अंदर इस कंस्ट्रक्शन को ड़ा दिया जाया डीडिये का आपको इसमें जो बयान जारी हुआ उसमें इसे मंदिर तक एक बार भी यूज़ करके अपयोग नहीं किया हर वक कहा इमारत थी आपको अतिकरमन था उसे तोड़ा गया मंदिर तक नहीं का इसमें कई सारे आपको बातें हैं कुश लोग कह रहें नइटी फिफ्टिनाइन का मंदिर है एक वक्तिया कहना है जो अभी तोड़ा गया उसमें जो एक इेट है 1905 के मिली है कुछ लोगों गःना है कि पंदरवी शिदाब दी गाए तो काफी आस्था कविश है देश आस्था पर चल रहा है देश पर बढ़ी चीज़ चल रही है राममंदिर आस्था का टोपिक है रविदास भी आस्था का टोपिक है अब मामला है कि बाकी चाहिं क्यों निलेगा शि विरा कुमार ने ट्वीट किया अब बता नहीं चल रहा है यह मंदिर अचानक तोड़ के से दिया गया जब इतने लोग जो इतनी पार्टी इसकी विरोध में थी तो उस वक जब मंदिर तोड़ने से पहले वो पहले क्यों नहीं खड़े वें क्यों नहीं एक पॉलिटिकल इस और राजनीती दोनों का है देखना होगा जो मांग है आपको दिलितो की वापस पुनर निर्मान इसका किया जाए क्योंकि बहुत लोग कहते हैं जो उनके भग कहते हैं कि इसके पास सबूत है रिवेन्यू दिया जाता था परचिया कटती थी जमीन पर अब मंदिर था आप तो हम भी इस पे नजर बनाए रखेंगे लगतार इस तरह की वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल एक्सेस24 को सब्सक्राइब कर ले